नर्वर थाने शेत्र के अंतरगरत प्राचीन मंदिर से घंटे चोरी होने की वारदात सामने आई थी जिसके बाद पुलिस में ग्रामिनों ने रपोर्ट दर्ज कराई थी पुलिस सदिक्षक शिपुरी राजेश सिंग चंदेल के द्वारा अतरिक्त पुलिस सदिक्षक प्रवीन भूरिया स्ड़ोपी करेरा जीडी शर्मा को आरोपियों की पतारसी और माल बरामदगी के लिए निरुदेशित के जाने पर धानप्रभारी निर्वर मनीश कुमाश शर्मा ने एक टीम का अगठन किया इस टीम में शामिल उपने रिक्षक मनीश जादून चौकी प्रभारी मग्रोणी ने सानी मुखवरों की साहता से स संदिक्दों की पहचान की और इन पर साइबर साल की माध्यम से निग्रानी शुरू की विश्वास हो जाने पर पुलिसीन के द्वारा चोड़ी करने वारा एक आरोपी ग्वालियर से और दो आरोपी मुरैना से पकड़ कर पूस्ताच करने पर आरोपियों से 31 पीतल के में से तीन घंटे को ग्वालियर में बेचा जाना पताया जिसके बाद तीन बड़े घंटे वहां से जब्त के गए चार आरोपियों को ग्रफतार किया इनका वजन 300 किलो के आसपास है और कीमत करीबन 65,000 रुपे के आसपास है चोर एक आल्टो कार से विविन जिलों में जा यह आसपास के विविन गाओं में सब्सदालों इन उंदिरों में जाते थे तो यह पड़ा सा असलतोर सो रोज कई बात ने कि यह कैसे हो गया और निश्यतोर में जब यह अंदाज किया गया तो यह घंटे पे काफी वजनी थे तो यह दिमार माय कि कोई ने कोई पोर्वील इसके विरिफिकेशन किया कि क्या इस तरह को मेंट हुआ है तो उसमें हमें पास तीन लोग के नाम आये और उनने उनका पता लगाकर वनीश जादों जो मैं चोकी प्रवाई मंग्रोणी है और उनकी तीम अच्छी मेहनत करके इन तीनों को पकड़ा है यह तीनों जो है दो किरने वाले मर्त थीनों काड़ी से अधे आई यहां पर और यह तिनों मंदिरों में गंटें निकाल के नकर लेके गए तिस गंटे र्मावत कि pół में 1.3 केजी कुंटल, 1.3 के मंदिर के गंटे हैं, और इनकों साथ में एक और आठावर करने में पिलियर कई महिश्राटों, जिसे गंटे खरीद लिये थे, उसके हां से गंटे जब तके गए गए उसको भी मुल्जी मना गए तो इसमें 4 अरोपी है हमाई पास में, इसमें ब इनको रिमांट पर लेके, तो एक बड़ी अच्छी सपलता हमारे ठाना नर्वर और भगरोनी की टीम को मिली है, और खासों से यहां की जन्ता में उसके लिए बड़ी खुशी है कि यह का उनकी जो आस्ता का चीज थी, वापिस वेज़ी सही सही सलामत मिलेगी.